हेलो गाइस, होप आप लोगों ने IKEA का नाम तो सुना ही होगा, जो कि एक फर्नीचर कंपनी है और इंडिया में इसकी बहुत ज़्यादा प्रेजेंस नहीं है अभी, बट इसके कुछ स्टोर्स इंडिया में अब 2018 से स्टार्ट हुए हैं, जो कि बहुत ही अच्छा बिजनेस कंपनी को दे रहे हैं। इसलिए कंपनी आगे Delhi NCR and other cities में भी प्लानिंग कर रही है अपने बिजनेस को ग्रो करने की। इन्होंने नोएडा में स्पेस भी परचेज़ किया हुआ है। 2021 में इन्होंने लैंड परचेज़ किया है नोएडा में सेक्टर 21 में, और ये वहाँ पर बहुत बड़ा शोरूम डेवलप करने वाले हैं। इन्होंने लगभग 5500 करोड़ रुपए वहाँ पे लगाने की प्लानिंग की हुई है। आगे इस कंपनी के बारे
हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। IKEA वर्ल्ड की बेस्ट फर्नीचर कंपनी है और ये सबसे पहले मैच बॉक्स सेल करते थे, उसके बाद इन्होंने फर्नीचर सेल करना शुरू किया। फर्नीचर में ये किंग है वर्ल्ड में। इन्होंने लगभग, आप अगर इनका रेशियो निकालें कि किस तरीके से ये वर्ल्ड में किंग है, ये लगभग सेवेंटी परसेंट फर्नीचर वर्ल्ड का यही बनाते हैं और थर्टी परसेंट पे स्टैंड करती है अदर कंपनी। सो हम ये कह सकते हैं कि ये किंग ऑफ द किंग है फर्नीचर कंपनी में। और इसके बाद अगर हम बात करें तो सबसे पहला कैटलॉग भी इन्होंने ही डेवलप किया था। जब ये सिटी में मार्केट प्रेजेंस इन्होंने बनाना शुरू किया, क्योंकि इनकी जो स्टार्टिंग के स्टोर्स थे वो गांव में ही थे और ये छोटे-छोटे प्रोडक्ट बना करके वहाँ पे सेल कर रहे थे। फिर उसके बाद जब इन्होंने शहर में अपनी प्रेजेंस बनाने की कोशिश की तो वहाँ पे इनको ये पता लगा कि हम यहाँ अगर अपना डिस्प्ले बनाते हैं तो हमें बहुत खर्चा करना होगा सर्वे करने के बाद, और हमारे पास इतना बजट नहीं है, हम अपनी जो कॉम्पिटिटर कंपनीज़ हैं उनको कम्पीट करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसे की और बहुत मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी। तब इनके माइंड में आइडिया है कि हम एक कैटलॉग बनाते हैं जिससे लोगों को कैटलॉग दिखा करके हम अपना फर्नीचर सेल कर पाएंगे, और इन्होंने कैटलॉग को डेवलप किया। ये इनका यूएसपी रहा स्टार्टिंग में जब इन्होंने शुरू किया। उसके बाद इन्होंने असेंबलिंग खुद नहीं की, इन्होंने असेंबलिंग के लिए क्या किया, कुछ फर्नीचर प्रोडक्ट्स लिए और उनको टुकड़ों में डिवाइड करके बनाया। उसके बाद उसमें इस तरीके की मैकेनिज्म यूज़ की कि जिससे कि वो खुद से असेंबल ना करके कस्टमर खुद असेंबल कर ले। उसमें एक मैनुअल भी दिया जिससे इनका कॉस्ट कटिंग भी हुआ और कस्टमर का अटैचमेंट भी बढ़ता है जब वो खुद से कोई काम करते हैं। सो गाइज, इन्होंने बहुत सारी स्ट्रैटेजीज़ को यूज़ किया अपने फर्नीचर को अच्छा बेस्ट बनाने के लिए, बेस्ट डिज़ाइनिंग किया। इन्होंने जब अपने स्टोर्स बनाए वो इतने स्मार्टली स्टोर डिज़ाइन किए हुए हैं कि आप अगर जाते हैं वहाँ पर तो आप प्रोडक्ट हंड्रेड परसेंट परचेज़ कर कर ही वापस आएंगे।
और उसमें इतनी वैरायटी, अभी तो इनका जो मार्केट है वो ना में ना होगा कि इन्होंने होम प्रोडक्ट्स में भी और होम फर्निशिंग होम प्रोडक्ट्स में काफ़ी मार्केट अपना बनाया हुआ है। और इतना डिस्प्ले होता है कि जब आप जाते हैं इतने ब्यूटीफुल प्रोडक्ट्स होते हैं कि आप बिना, जो आपने अगर दस हज़ार का बजट बनाया होता है तो आप बीस से तीस हज़ार का सामान ख़रीद के ले आते। इतने ब्यूटीफुल डिज़ाइन और इतना एलिगेंट स्टोर इनका होता है कि आप वहाँ पर प्रोडक्ट को परचेज़ किए बिना नहीं रह पाते। सो गाइज़, अब हम बात करेंगे कि ये कंपनी कब और कहाँ से स्टार्ट हुई। गाइज़, ये कंपनी 28 जुलाई 1943 को 80 साल पहले स्वीडन के एक छोटे से गांव से स्टार्ट हुई, जो कि मिस्टर इंगवार कंपार्ट ने स्टार्ट की। गाइज़, ये कंपनी स्टार्ट करते टाइम पे जो मिस्टर इंगवार थे उन्होंने छोटे-छोटे प्रोडक्ट्स वहाँ पे गांव में परचेज़ करने शुरू किए और उनको सेल करना शुरू किया। जो कि एक इन्होंने स्पेस लिया था वो था गाइस ऐसा कि जैसे पहले के टाइम में हमारे फ़ोन बूथ हुआ करते थे, वहाँ पर लोग फ़ोन पे बात करने के लिए जाते थे। ऐसे वाला एक फ़ोन रखा होता था, बात किया और सिक्का डाला और आप वहाँ से निकल गए। इस तरीके का इनका एक छोटा सा शॉप था। एक छोटी सी शॉप से इन्होंने वर्ल्ड में गाइस अपनी कंपनी को इतना ज़्यादा डेवलप किया। उसको जानने के लिए हमें अपने अंदर एक अलग एनर्जी रखनी होगी कि ये कंपनी ऐसा क्या कर रही थी या क्या किया इन लोगों ने जिससे ये ग्रो करते गए, करते गए, करते गए और वर्ल्ड में इस समय इतने ज़्यादा इनकी प्रेजेंस है कि ये सत्तर परसेंट Furniture अकेले ही बना रहे हैं। लाइक वर्ल्ड का जो Furniture है ये, ये मार्केट में किंग है गाइस इस समय Furniture के। किंग एज इन सत्तर परसेंट कहने का मीन्स मेरा ये था कि ये अगर सत्तर परसेंट Furniture बना रहे हैं तो अदर कंपनियां सिर्फ थर्टी परसेंट Furniture बना रही हैं जो इनके कंपैरिजन में स्टैंड करती। अब बात करते हैं इनके नाम की। इनके नाम में जो IKEA है ये भी, इसकी भी स्टोरी है अलग। ऐसा नहीं था कि IKEA कुछ ऐसा है कि किसी का नाम है या कुछ है पर्टिकुलर, ये अलग-अलग लेटर से बना हुआ अलग-अलग नाम है। सबसे पहले जो आई है वो मिस्टर इंगवार्ड है, के इनका सरनेम है कैम्प्रेड, और उसके बाद इनके कुटुंब का नाम, इनके गांव का नाम इन्होंने सब उसके साथ ऐड किया हुआ है, तब ये मिलकर के बना IKEA.
आई से इंगवार, के से कैम्प्रेड, ई से इल्मटायोड, ए से एक्वानोड। सो गाइस इस तरीके से इनका नाम का full form आता है। अब हम बात करेंगे कि इनकी स्ट्रैटेजीज़ क्या हैं, इन्होंने किस स्ट्रैटेजी पे काम किया और जिससे ये इतनी ज़्यादा इन्होंने अपनी मार्केट में प्रेजेंस बना ली। सो गाइस सबसे पहले इन्होंने कॉस्ट कटिंग पे काम किया, लो कॉस्ट रखा। फिर उसके बाद इन्होंने अपना असेंबली का कॉस्ट कम किया। गाइस ये असेंबली खुद नहीं करते, असेंबली कस्टमर खुद करता है घर ले जा कर के, ये टुकड़ों में पार्ट्स उनको दे देते हैं। फिर उसके बाद इनका टुकड़ों में पार्ट्स बनने से लॉजिस्टिक्स कम हो गया। क्यों? क्योंकि जहाँ पर अगर हम दस सोफ़े को रखने के लिए स्पेस रखते हैं, वहाँ पे ये बीस या तीस सोफ़े स्टोर कर सकते हैं। फिर इनके बाद इनके स्टोर एरिया जो हैं, वेयर हाउसेस, वहाँ पे भी इनका कॉस्ट कटिंग हुआ, इन्वेंट्रीज़ का कॉस्टिंग कम कम हुआ, टीम का कॉस्टिंग कम हुआ, बहुत ज़्यादा टीम की रिक्वायरमेंट इनको नहीं हुई। फिर इसके बाद गाइस जो सामान है वो ट्रांसपोर्टेशन कम हुआ, लॉजिस्टिक्स कम होने से इनके खर्चे बचे। फिर इन्होंने Furniture की कॉस्टिंग कम की। इन्होंने डिज़ाइनिंग पे खूब ध्यान रखा कि डिज़ाइनिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। मार्केट में अपनी प्रेजेंस बनाकर रखी, रीथिंकिंग करते रहे प्रोडक्ट पे, उनकी डिज़ाइनिंग और उनकी कॉस्ट कटिंग पे ध्यान रखते रहे। फिर उसके बाद इन्होंने बहुत ही डिज़ाइनर शोरूम्स बनाए गाइस, जो उनकी स्ट्रैटेजी थी। इन्होंने शोरूम की मार्केटिंग शुरू की, इन्होंने कुछ शोरूम बनाए जब इनके पास बहुत पैसा हो गया। फिर इनको लगा कि अब हमें शोरूम भी बनाने चाहिए ताकि लोगों को जो हम कैटलॉग में Furniture दे रहे हैं वो जब ये देखें और देख करके इनको लगे कि हाँ ये प्रोडक्ट की हमें ज़रूरत है, तो ये हमारे डिस्प्ले में हमारी क्वालिटी को भी देखें और उसके बाद ऑर्डर प्लेस करें। तो इन्होंने यूनिक शोरूम्स बनाए यूनिक डिज़ाइनिंग के साथ। गाइस इनके शोरूम्स इतने बड़े होते हैं कि आप अगर इनके शोरूम पे जाते हैं तो आपको स्पेशली पहले तो जाने की प्लानिंग करनी होगी, क्योंकि ये सिटी से बाहर ही शोरूम बनाते हैं और बहुत बड़े शोरूम बनाते हैं, जिससे कि आप अगर इनके यहाँ से Furniture लें या फिर आप अदर प्रोडक्ट लें तो इनकी सेल इतनी हो कि वन टाइम में ही कोई कस्टमर इनके यहाँ जाए और वन टाइम में ही इतना Furniture ले या इतने प्रोडक्ट ले कि अगर उसने बजट दस हज़ार का किया था तो वो पचास हज़ार का सामान लेकर जाए। इनके प्रोडक्ट की सेलिंग इस तरीके से रहती है। अब बात करते हैं कि इन्होंने किस तरीके से इंडिया में स्टोर्स की प्लानिंग करी हुई है और इनके स्टोर्स इंडिया में कहाँ कहाँ पर हैं। सो गाइस, हैदराबाद में 2018 में इनका पहला स्टोर स्टार्ट हुआ। उसके बाद इन्होंने अदर सिटीज़ में, जब इन्होंने हैदराबाद में स्टोर स्टार्ट किया तो रजनीकांत इनके पहले कस्टमर थे। इन्होंने हैदराबाद में बिरयानी इतनी सस्ती रखी, जब ये स्टार्ट हुआ तो इतना ज़्यादा फुटफॉल हुआ कि रोड ब्लॉक्स हो गए, रास्ते ब्लॉक हो गए, लोगों की भगदड़ मची हुई थी, बहुत लोगों का फुटफॉल था फर्स्ट डे ही, जिसकी वजह से ट्रैफिक जाम हुआ और हैदराबाद में ट्रांसपोर्ट की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई। इसके बाद इन्होंने अनाउंस किया कि हम लोग सिटी में आ गए हैं, गाइस आप लोग को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप next next so many days अभी आपके पास हैं आगे आने के लिए, ना कि आज का ही दिन है। आप प्लीज़ सो गाइस प्लीज़ आप लोग आइए, ज़रूर आइए, बट आराम से आप टाइम लेकर भी आ सकते हैं। अगर एक दिन में सारे कस्टमर आएंगे तो ना तो हम लोग हैंडल कर पाएंगे और ना ही हैदराबाद का ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट टीम जो भी हमारे ट्रांसपोर्ट वर्कर्स होते हैं वो हैंडल कर पाएंगे ट्रैफिक को। So guys please and please handle नहीं कर पाएंगे और हैदराबाद में ट्रैफिक जाम की प्रॉब्लम हो जाएगी। सो आप लोग आइए, आराम से आते रहिए। उसके बाद इन्होंने इनकी जो प्रेजेंस है मार्केट में वो मुंबई में, हैदराबाद में, पुणे में, बेंगलुरु में, अहमदाबाद में, सूरत में, वडोदरा में इनकी काफ़ी प्रेजेंस है मार्केट में। उसके बाद इन्होंने अभी जो प्लान किया है वो दिल्ली एनसीआर में ई कॉमर्स बिजनेस स्टार्ट हो, होने ही वाला है इनका दिसंबर 2024 में, जो ये गुड़गांव, नोएडा के एरियाज़ में बड़े शॉपिंग सेंटर्स लाने वाले हैं। IKEA ऑलरेडी जो है परचेज़ भी कर चुका है स्पेस नोएडा में सेक्टर 51 में, और एक बीस इक्कीस के अराउंड बीस इक्कीस के समय में, जिसमें इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है पचपन सौ करोड़ रुपीस का। सो गाइस इनके पास लैंड है और ये आगे बहुत जल्दी कंस्ट्रक्शन शुरू करने वाले हैं। आगे गाइस अगर मैं आपको IKEA के बारे में बताऊं तो IKEA बहुत अच्छी Furniture कंपनी है जो बहुत ज़्यादा एरिया में कवर कर रही है इंडिया में भी। सो गाइज़ अगर आप लोगों को IKEA से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को ग्रो करने के लिए हमें सपोर्ट करते रहिए। हम लोगों को बहुत मोटिवेशन मिलता है। Interior से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोगों को आगे मैं वीडियोस शेयर करती रहूँगी। होप आप लोगों को पसंद आएंगी और आप लोग हमारे चैनल को इसी तरीके से लाइक कर, लाइक करते रहेंगे। Thank you.